जय माता दी दोस्तों, नवरात्री की शुरुआत कैसे हुई? जानिये, सबसे पहले किसने रखा था नौ दिनों का वरत्चैत्र। नवरात्री की शुरुआत कुछ ही दिनों में होने वाली है। ऐसे में चलिए जानते हैं कि आखिर हम नवरात्री क्यों मनाते हैं। नवरात्री को नौ दिन मनाने के पीछे की कहानी भी जानने की कोशिश करते हैं। नवरात्री के दौरान माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। शक्ति स्वरूपा देवी दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए साल में चार बार नवरात्री आती हैं, जिनमें एक बार शारदिय और एक बार चैत्र नवरात्री, इसके अलावा दो बार गुप्त नवरात्री के दौरान भक्त माता की आराधना करते हैं। नवरात्री में माता की पूजा अर्चना करने का विधान सदियों से चला आ रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि नवरात्री की शुरुवात कब और कैसे हुई? सबसे पहले नवरात्री में नौ दिनों तक व्रत किसने रखा? अगर नहीं तो आज हम आपको बताएंगे कि नवरात्री मनाने की शुरुवात कैसे हुई थी और सबसे पहले किसने नवरात्री का व्रत किया था? माम दुर्गा स्वयम शक्ति स्वरूपा हैं और नवरात्री में सभी भक्त, आध्यात्मिक शक्ति, सुख सम्रिध्धि की कामना करने के लिए इनकी उपासना करते हैं औ प्रभुश्री राम ने माता दुर्गा की उपासना की थी। जब आप चंडी पूजा और हवन के बाद 108 नील कमल भी अर्पित करेंगे। ये नील कमल दुरलब माने जाते हैं। राम जी ने अपनी सेना की मदद से ये 108 नील कमल ढूंड लिये। लेकिन जब रावन को यह पता चला कि राम चंडी देवी की पूजा कर रहे हैं और नील कमल ढूंड रहे हैं तो उसने अपनी मायावी शक्ति से एक नील कमल गायब कर दिया। चंडी पूजा के अंत में जब भगवान राम ने वे नील कमल चड़ाए तो उनमें एक कमल कम निकला। यह देखकर वो चिंतित हुए और अंत में उन्होंने कमल की जगह अपनी एक आँख माता चंडी पर अर्पित करने का फैसला लिया। अपनी आँख अर्पित करने के लिए जैसे ही उन्होंने तीर उठाया तभी माता चंडी प्रकट हुई और माता चंडी उनकी भक्ती से प्रसन्न हुई और उन्हें विजय का आशीरवाद दिया। फिर प्रतिपदा से लेकर नवमी तक माता चंडी को प्रसन करने के लिए प्रभुश्री राम ने अन जल कुछ भी ग्रहन नहीं किया। नौ दिनों तक माता दुर्गा के स्वरूप चंडी देवी की उपासना करने के बाद भगवान राम को रावन पर विजय प्राप्त हुई थी। लिए भक्त वरत रखते हैं जो कि बेहद शुभ फलदाई माने जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि नवरात्री में श्रद्धा पूर्वक माता की उपासना करने से जीवन की सभी परेशानियों से छुटकारा मिलता है। नवरात्री के पहले दिन विधि विधान से कलश स्थापना की जाती है।